अब मैं आपको दिखाने जा रही हूँ अफकत के सक्से सक्से घर, सिर्फ पार्ट लाख रुपे के घर, तो देर किस बाती दिखाते हैं आपको ने लोगार आम इंसान की जरूरत है रोटी कपड़ा और मकान, रोटी और कपड़े का तो किसी तरह इंतिजाम सब लिया जाता है, लेकिन अपना घर एक सपना ही बना रहता है, जमीन की बड़ती कीमतों ने तो अब घर का सपना देखने पर ही पावंदी लगा दी है, लेकिन परशान मत ह अब आम लोगों के सपनों का घर सपना नहीं रह गया, अखिकत बन चुका है, ऐसा घर जिसकी कीमत होगी आम आजनी के बजट में, आप ये भी कह सकते हैं, अब आ गया है नैनो घर, जब इस देश में एक लाख रुपे की कार बन सकती है तो फिर कोई बिलडर ऐसा घर क्यो नहीं बना सकता, ऐसा घर जिसकी कीमत हर आम इंसान की बजट में हो, यहां ये सपना सातार होने जा रहा है दिल्ली अंतियार के खरीदारों का, दिल्ली जैपुर हाइवे एनेर्चेट पर मानेसर से तस क्मिमिटर के दूरी पर फिलकॉन, रियालिती, हज़ारों लोगों के घर का सपना पूरा करने जा रहे हैं, बुल्मोहर बुजचनान के स्कॉजेक्ट में कुल पांच हजार घर क्रयार किये जाएंगे, यह घर स्टूडियो अपार्टमेंट यानि वन बेडरूम से ठोंगे, और घर का एरिया होगा 360 पर फुर्ट, इसलिए इसे नैनो घर भी कह जा सकता है, इस तरह का घर 26 लास घर बनाने से जो और सकता है, और उसको धान में रखते हुए हमने जहीं सोचा कि सारे डिमोग्राफिक लेली की शूट करती हैं, और इस तरह का घर बनाने से हर एक आदमी अफुड़िबल कर सकता है, नैनो घर में एक एक इंच की जगह का बखु भी इस्तमाल किया गया है, हर चीज साथ होने के बावजूर भी ये गर काफी कुला लगेगा, घर में एक बड़ा बेट और दो छोटे सोपे बैखने के लिए आसानी से रखे जा सकते हैं, बेट के सामने लकरी का एक राग बनाय गया है जहां आप तीवी, डीविड रखने के लिए भी अलग से जगा दी गई है, घर में दो बड़ी अलमारी है जहां कपरों के साथ और समान भी रखा जा सकता है, यह है इस घर का किचिन, किचिन को बहुती अच्छे धंग से बनाय गया है, कम जगा के बावजूद भी आपको ये किचिन स्पेशिस लगेग बाहर के रोश्णी और हवा के लिए दो बड़ी किल्किया हैं, जो सीधा एक बड़ी और सुप्सुरत बालकनी के ओच कुलती है, बालकनी में तीन कुल्सिया और एक राउंड से बिलासानी से रखी जा सकती है, नेचरल लाइट उसमें जगा आए और हिमन कमफोर्ट के लि पांच लाइट है, अब ये भी सुल लिजे की से खरीदना कितना आसान है, बेसिक सिल प्राइस इसका साड़े पांच लाइट का है, उसमें जदी वो चार लाइट रुपया लोन लेता है, और आठ नौ परसेंट के इसाफ से उसको लोन की रिपेमेंट करनी पड़ती है, य प्रक्षा के इंतिजाम तो होंगे ही, साथी बुनियादी सुविधाओं के लिए शॉपिंग मॉल, अस्पताल और बच्चों के लिए स्कूल भी बनाया जाएगा, दिल्ली एंचियार से थोड़ा दूर होने के कारम, घर से शेहर तक आने जाने के लिए बस सुविधा भी बड़े परिवार के लिए लिखर भले ही छोटा है, लेकिन एक कपल यहां बड़े सुकून से रह सकता है, लेकिन इस नैनोघर की चाभी को लोगों तक पहुँचने में अभी देर साल का वक्त लगीदा, पहले नैनोकार और अब नैनोघर, वो घर जिसे खरीने के लिए जारों लोग हाथ में पैसा लिए इंतजार में हैं, मगर ये सफना अभी सिर्फ दिल्ली एंसियार के खरीदारों का भी पूरा होगा, बस इंतजार है तो दूसरे महनगरों में भी ऐसे घरों का, तो फिर वो दिन दूर नहीं होगा, जब हर आम इंसान के पास होगा रोटी कपड़ा और मकार, प्रापटी बाजार के लिए सुनीना रोडा